रामेश्वर विशाल दीप की चपपा चपपा भूम राम की कहानी से जुड़ी है रामेश्वर मंदिर की अस्थापना के बारे में रामायर की अंसार सिरी राम ने समुंद्र पर सेतु बांदने से पूर्व शिवलिंग के अस्थापना करने का निश्य किया इसके लिए राम पहुस्चे असी имानगैनोर रुप बना ढाएं तथा समने तल्ता देखकर प्रमाइं पहुचे ही प्रतुरी १ृत्य गया कि बलाकत बिंश्च 506 को उखाडने का प्रित्म करने लगे लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला तब उनको स्री राम की लीला समझ आ गई और गुस्सा चोड़ स्री राम के चड़नों में गिर पड़े स्री राम ने हनमान जी को उठा कर चाती से लगा लिया और बोले मित्र तुमने वेकार में भस उठाब्स जी की अस्थापनग कर देते हैं साथ ही उन्होंने द्या कि हन्मान द््वारा लाया गया वीष्वनाजी की पूजा मुख रूप से हो गी स्री राम द्वारा स्थापित स्थापित फाटिक स्यूलिंग छोटा है और ध्यान से देखने पर ही दिखाई देता पुर्चोड़ी और सत्रेफों टूची है इसके पीछे बहुत उंचा सोने का ध्वज स्थम्ब है इस मंदिर की सबसे बड़ी विशेष्था भिन प्रकार के विशाल खंबों की है इधर उधर दोनों और पांच पांच पूचे बरामदों परिस्थित स्थम्बों की लंबी क अतारों परिया इस्तित है इस अंचल में बैलों की खेती नहीं की जाती तथा कोलों भी नहीं चला जाता कारण या की नंदिश्वर भगवान सीव का वाहन है और उनकी नगरी में उससे हल चलाना या कोलों में जोतना अनुची समझा जाता है यहां के निवासी मच्छूओ को छोड़ कर सभी मंदिर से ही अपनी जीव का चलाते हैं मचलिया नारियल के पत्तों की टोकरिया चटाइएं यों समुंद्री वस्तुमें जैसे संख और सीप द्वारा ही अपना निर्वा करते हैं यह आपका पार्ट जो है इसमें रामेश्वर के बारे में आपके प्रमुक तीर्थस्थान है यह स्थल चारोग के प्रमुक हस्थान रखता है रामिश्वर भारत के दच्छिड में मदराश चिन्नी और मुदैर के बीच में इस्थित है या एक दीप हो चुका है प्राचिनकाल में भारत के भाग से जुड़ा होता था इस पर आने के लिए पुल निर्माड सड़क योंडेल हो चुके हैं रामाड के अनसार सी रामचन जी ने लंका पर चढ़ाए के पुर्व स्थापना करने का निश्चे कि चान तम्राइम परंति समय पर सुनुग न आने पर रामजी ने मुठ्थी में रेदबान कर स्थापना कर दी बाद में हंनमाड जी के द्वारा लाए गया सुनुग के स्थापना विश्णाजी के रूप में कर दी थी मंदिर को जर्मksomfa गरिमा देखते ही बनती है वहां का मंदिर बहुत सुन्दर है बहुत ही अच्छा है मंदिर को पांच फुट उचे बरामदो परिस्थे तस्थम्भों की लंबी का तारूप पर बना रखा है यहां के निवासी मच्छों को छोड़ कर उसी मंदिर से सबकी जीव का चलती है अब आपका यह पांच जो है पूरा हुआ धन्यवाद थैंक यूँ